StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर आई है डिफेंस सेक्टर से। बताया जा रहा है कि सरकार ने हमारी जो फोर्सेज हैं, इंडियन मिलिट्री है, उसको इमरजेंसी पावर दिया गया है ताकि वो weapons को खरीद सकें भारत के अंदर ही, मतलब जो इंडिजिनियस वेपन होता है उसको वो खरीद सकें। ये आप देख सकते हो, military gets power to buy indigenous weapons on fast track basis. तो इसको डिटेल में समझेंगे। यहाँ पर जो टाइम्स ऑफ इंडिया उन्होंने इसके खबर के बारे में बताया है। ध्यान रखिएगा, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस अपनी तरफ से इस तरह का कोई बयान जल्दी देता नहीं है, क्योंकि जाहिर सी बात है भारत के सिक्योरिटी का मामला है। तो यहाँ पर समझेंगे कि क्या ये पहली बार हुआ है, पहले कब हुआ था, उससे क्या किया गया, अभी इसकी जरूरत क्यों है, ये सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, यूपीएससी की पूरी तैयारी, इसके लिए एक Batch स्टार्ट किया गया है परसों, और इसको आप अभी ज्वाइन कर सकते हैं by using the code Ankit live. आपके पास थर्टी फर्स्ट अगस्त तक का टाइम है, उसके बाद यहां पर आप ज्वाइन नहीं कर पाएंगे। तो सिर्फ 19,000 में बाय यूजिंग दिस कोड आप इसको अफोर्डेबल रेट पर इस Batch को ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि अगर आप 2023 में या फिर 2024 में भी प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप इस कोर्स के माध्यम से कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो वैलिडिटी है वो 24 मंथ्स की है। तो आप दो साल के लिए निश्चिंत रह सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो फीचर्स हैं हमारे द्वारा वो आप देख पाओगे। Live Classes दी जाती हैं 900 प्लस आवर्स। इसके अलावा आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपके Mains exam के लिए, साथ ही साथ prelim test series, current affairs सब कुछ कराया जाएगा। और अगर आपको ऑप्शनल की तैयारी करनी है पॉलिटिकल साइंस या ज्योग्राफी, तो उसका भी यहाँ पर आपके पास ऑप्शनल्स अवेलेबल है। तो इसके लिए भी आपको कोड इस्तेमाल करना है अंकित लाइव, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। साथ ही साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं और वहां पर स्टोरीज में आपको जितने भी एमसीक्यूज हैं वो मिल जाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखेंगे एग्जैक्टली अभी हुआ क्या। देखिए, मंडे को यहां पर डिफेंस मिनिस्ट्री ने अप्रूव किया है grant of financial power to the armed forces for emergency procurement. Actually क्या होता है ना कि हमारे देश के अंदर जो डिफेंस का प्रोक्योरमेंट है वो एक बहुत लंबा समय लग जाता है। आप याद करिए राफेल जो डील हुआ था उसको लेकर कितना ज्यादा हल्ला हुआ था देश के अंदर, और वो जो डील है दोस्तों वो करीब पंद्रह साल से हम कोशिश कर रहे थे कि कोई ना कोई फाइटर जेट खरीदना है, क्योंकि जिस तरीके से फाइटर जेट डिप्लीट हो रहे हैं, मिग ट्वेंटी नाइन का आप हाल देख ही रहे हो, इस तरह के बहुत सारे प्रॉब्लम होते थे यहाँ पर, राइट। तो ये प्रोसेस अभी भी काफ़ी लंबा है और इसके लिए जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है वो है आपका डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल। तो ये डीएसी के बारे में ध्यान रखिएगा, इसको चेयर किया जाता है बाय डिफेंस मिनिस्टर। तो इस समय है राजनाथ सिंह। तो मंडे को यहाँ पर राजनाथ सिंह जी ने ये जो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है उसको चेयर किया और वहां पर जो तीनों सेना प्रमुख थे वो भी मौजूद थे। उनके मौजूदगी में यहां पर बताया गया कि सरकार इमरजेंसी पावर दे रही है तीनों फोर्सेस को, चाहे चाहे आपकी आर्म्ड फोर्सेज हो, जो जो मिलिट्री है, या फिर एयरफोर्स, नेवी, और ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है कि जो लद्दाख के अंदर टेंशन है वो ख़त्म नहीं हुआ है, अभी भी कन्फ्रंटेशन जारी है, दोनों तरफ यहाँ पर जो सेनाएं हैं वो मौजूद आपको देखने को मिलेगी। अब क्वेश्चन पहला ये है कि ये जो इमरजेंसी पावर दी गई है इससे होगा क्या, मतलब कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं। सबसे पहला याद रखना ये कैपिटल एक्विजिशन के तहत है, मतलब कि यहाँ पर ऐसा नहीं है कि सैलरी, पेंशन, बाकी चीज़ों में अगर आपको कैपिटल खरीदना है, कोई चीज खरीदना है, एसेट खरीदना है, तो ही आप इस इमरजेंसी पावर का इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रॉम डोमेस्टिक सोर्सेज। ये इंपॉर्टेंट है, मेक इन इंडिया को यहां पर बढ़ावा देने के लिए ज्यादा से ज्यादा यहीं से चीजें प्रोक्योर की जाएं, इसके लिए सरकार ने अनुमति दे दी है और ये फास्ट ट्रैक बेसिस पर किया जा सकता है। और जो पूरा एक्विजिशन प्रोसेस है दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि छह महीने के अंदर सब कुछ कंप्लीट हो जाना चाहिए। मतलब कि यहां पर टेंडर आया, डील हुई, साइन हुआ, और इनफैक्ट जो जो इक्विपमेंट मिलना है मिलिट्री को वो सब कुछ छह महीने के अंदर होना चाहिए, इसीलिए इसको इमरजेंसी पावर बोला जा रहा है, फास्ट ट्रैक बेसिस पर चीजें हो सकें। और इसमें एक चीज लेकिन कंडीशन यह है कि 300 करोड़ से ज्यादा का एक पर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्ट नहीं होना चाहिए। मतलब कोई भी कॉन्ट्रैक्ट जो है अगर इस्तेमाल किया जा रहा है तो एक कॉन्ट्रैक्ट 300 करोड़ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो इसीलिए आई होप कि आप समझ पा रहे हो, क्योंकि मान लो जो फाइटर जेट्स वगैरह हो गए वो तो बहुत बड़ा एक्विजिशन होता है, तो वो आपका नहीं खरीदा जा सकता। लेकिन उसके अंदर सपोज लगने वाला मिसाइल या फिर कोई कोई राइफल हो गया, तो उस तरह की चीज़ें यहाँ पर 300 करोड़ तक के अंदर में आ सकती हैं। तो उसका पावर यहाँ पर सरकार ने जो है वो हमारी मिलिट्री को दे दिया है। और जाहिर सी बात है इससे होगा क्या कि जो पूरा प्रोसेस है, जो लंबा प्रोसेस है छोटे-छोटे चीज़ों को खरीदने के लिए, उसमें यहाँ पर जो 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 टाइम है वो कट डाउन हो जाएगा और एक ऑपरेशनल डेफिशिएंसी जो रहती थी उसको हमें निपटने में मदद मिलेगी। आर्म्ड फोर्सेस के पास एक प्रकार से आप कह सकते हो, ध्यान रखना है कि जो अपना खुद का बजट है उसी के तहत करना है। मान लो सरकार ने पहले ही बजट के अंदर अनाउंस कर दिया कि डिफेंस मिनिस्ट्री का ये बजट है, तो उसी बजट के तहत किया जाएगा। ऐसा नहीं है कि इमरजेंसी पावर दे दिया तो कितना और बजट यहां से दिया जा सकता है, वैसा नहीं है, ये ध्यान रखना है। अब क्वेश्चन ये है कि क्या ये सरकार पहली बार करी है? नहीं। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो एक बहुत बड़ा हादसा हुआ था, उरी टेरर अटैक, ठीक है, 2016 में। तो यहां पर सरकार काफी हरकत में आई थी और आपने देखा भी था कि हमने कैसे रिटेलिएट किया था, जो लाइन ऑफ कंट्रोल है उसको पार करके हम गए थे। तो यहां पर जो गवर्नमेंट है उन्होंने सबसे पहली बार हमारी आर्मी, नेवी और इंडियन एयरफोर्स को ये जो पावर है उसके जस्ट बाद दिया था, ताकि यहां पर जो स्टॉक है, क्योंकि टेंशन बढ़ गया था भारत पाकिस्तान में, ऐसा लग रहा था क्या युद्ध होगा क्या होगा, नो वन नोज, बट यहां पर हमारे पास स्टॉक रहना चाहिए, चाहे चाहे आपका राइफल्स के लिए बुलेट ही की क्यों जरूरत ना पड़े। तो बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं यहाँ पर जो शायद स्टॉक नहीं रहता, उसके लिए सरकार ने किया। फिर आपको याद होगा जो लद्दाख में इंसिडेंट हुआ था गलवान वैली में चाइना के साथ, उसके जस्ट बाद भी यहाँ पर मई के महीने में जो सरकार है उन्होंने इमरजेंसी पावर दे दी थी हमारे आर्म्ड फोर्सेस को, ताकि उनको जो भी चीज़ों की ज़रूरत है, चाहे भारत से या फिर फॉरेन कंट्रीज से भी, तो वो यहाँ पर खरीद सकते हैं। और इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया गया था उस समय। इनफैक्ट बताया जा रहा है कि रशिया, इसराइल, फ्रांस के साथ यहाँ पर हमने डील किया था इस इमरजेंसी पावर के तहत, और सर, और जो मिलिट्री है उन्होंने कई सारी चीज़ें खरीदी थी। अब क्या खरीदा था उस समय, तो यहाँ पर एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ सामने आया था वो था आपका, क्योंकि चाइना के साथ प्रॉब्लम चल रहा था, चाइना एक काफ़ी पावरफुल देश है, हम सबको पता है, तो यहाँ पर उसके ऊपर निगरानी रखने की आवश्यकता थी। अब इतने हाई एल्टीट्यूड के जो एरियाज होते हैं लद्दाख के अंदर, वहां पर क्या है कि निगरानी रखने के लिए जो ड्रोन है, हेरॉन ड्रोन, वो हमने यहाँ पर परचेज किया था इमरजेंसी पावर के तहत, ताकि ताकि जो पूरा चाइना वाला जो एलएसी का बॉर्डर है वहाँ पर किया जा सके। इसके अलावा जो नॉर्थ ईस्ट का रीजन है वहाँ पर भी हम अपने निगाहें रख सके कि चाइना एक्टिविटीज़ कर क्या रहा है, क्या वो टुकड़ियों को वहाँ पर भेज रहा है, नहीं भेज रहा है, जो भी है। इसके अलावा मैं आपको बताऊँ तो जो लॉन्ग रेंजेस के कुछ मिसाइल्स होते हैं उसको भी यहाँ पे हमने प्रोक्योर किया था। इसके अलावा रफेल फाइटर जेट के लिए यहाँ पर जो मिसाइल चाहिए होता है, हैमर मिसाइल, ताकि यहाँ पर ग्राउंड टारगेट्स पर जैसे बंकर्स, लॉन्ग डिस्टेंस पर हिट किया जा सके, उसके लिए मिसाइल्स जो हमें खरीदा था वो भी इमरजेंसी पावर के तहत खरीदा। इसके अलावा असॉल्ट राइफल्स हो गया, वो भी खरीदा गया था। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी। इंडियन आर्म्ड फोर्सेज ने इसका भरपूर इस्तेमाल किया था इमरजेंसी पावर का उस समय। और बताया जा रहा है कि आर्मी ने अकेले 71 कैपिटल प्रोक्योरमेंट कॉन्ट्रैक्ट्स किए थे जिसकी वैल्यू 6,900 करोड़ की थी। 113 रेवेन्यू प्रोक्योरमेंट डील्स किया था जिसकी वैल्यू 9,000 करोड़ की थी। तो इतने बड़े बड़े डील यहां पर फाइनली हुए थे वो इमरजेंसी पावर के तहत। अब क्वेश्चन ये है कि अभी क्यों किया जा रहा है? देखो, अभी भी बताया जा रहा है कि हमारी आर्म्ड फोर्सेस को काफ़ी सारी चीज़ों की आवश्यकता है, अगर उसके लिए भी लंबे प्रोसेस के माध्यम से जाएंगे तो फर्दर डिले होगा जिसका कोई फायदा नहीं है। अब प्रॉब्लम यह है कि जो चाइना के साथ एग्रेशन अभी भी चल रहा है, आपको पता है कि चाइना ताइवान युद्ध को लेकर बहुत चर्चा चल रही है, तो हमें तो यहाँ पर पुख्ता होना पड़ेगा, कोई चीज़ें श्योर करनी पड़ेगी। तो मे भी हो सकता है शायद जो आर्म्ड फोर्सेज हैं उन्होंने रिक्वेस्ट किया होगा सरकार को कि यहाँ पर पावर चाहिए ताकि हमें लॉन्ग प्रोसेस से ना जाना पड़े। और दूसरी तरफ पाकिस्तान अलग अलग हरकतें कर रहा है, आपको पता है फिर से अभी रिसेंटली यहाँ पर मुंबई में कुछ हथियार से भरे नाव पाए गए थे। 26/11 का खतरा फिर से बताया जा रहा था। गुजरात कोस्ट के ऊपर जो मैरीटाइम बॉर्डर है भारत का, वहां पर कुछ कुछ हरकतें चल रही हैं। और अभी आज ही खबर इनफैक्ट मैं देख रहा था कि मुंबई के अंदर 5 स्टार होटल में कुछ बॉम्ब का थ्रेट दिया गया है, 5 करोड़ डिमांड किया गया। खैर जो भी है, भारत की सुरक्षा का मामला है और इसी को देखते हुए यहाँ पर सरकार ने इमरजेंसी पावर दिया। आई होप कि इससे रिलेटेड जो भी कुछ था आपको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर इन चार में से कौन सा फोर्स आता है, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया यूपीएससी की तैयारी आप काफ़ी आसानी से कर सकते हैं by using this code Ankit live, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सके। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।